हेलो दोस्तों तो आज हम फिर देख रहे हैं बीएससे पार्ट सेकेंड 2021 बाटनी पेपर फर्स ठीक है जिसमें प्लांट टेक्सोनोमी एकोनोमिक बाटनी प्लांट अनाटॉमी एंड इंब्रायोलेजी पड़ते हैं ठीक हमने इस अप्लोट कर दिया है चैनल में ठीक है आगे डाइकोट रूट तो स्ट्रक्चर इसका जो है यह चने की जड़ का अनुप्रस्थ काट है इस सुक्षमदर्शी में देखने से ऐसा दिखता है ठीक है तो यह है चने का जड़ द्वीबच पत्री पादब का एक सामाने उधारन है जिसकी जड़ की अनुप्रस्थ काट को सबसे पहले जानते हैं इपीबलेमा जिसे हम हिंदी में कहेंगे बाहत वचा यह क्या होता है सबसे बाहर का एक इस तरी कोशी का है जिसकी कोशी कावम क्या होते हैं रूठेयर निकलते हैं यह है रूठेयर इपीबलेमा बाहर का इस तरह है एक कोशी की इस तर जिसमें रू कॉर्टेक्स क्या होता है यहां बाहेत्वचा तथा अंतस्त्वचा मतलब इपिबलेमा और एंडोडर्मिस के बीच का अवस्था है जो की बीच मिस्थित होता है या फिर इसमें क्या होता है गोलाकार देख रहे हैं यहां पर गोलाकार है गोलाकार अथ्वा क्या होता है यह बहु भुजाकार, मृदुत्त की कोशिकाओं का बना होता है, इसकी कोशिकाओं में क्या होता है, अंत्रा कोश्च के अवकास पाया जाता है, अवकास मतलब बीच बीच में खाली जगा, जो की इसमें कोशिकाओं क्या करते हैं, इस्टार्च का संग्रहन करती है, ठीक है, और एंडोडर्मिस जिसको बोलते हैं अंतस्त वच्चा एंडोडर्मिस यहां का वाला त्वच्च यहां को बोलते हैं आगे मैं पढ़ूंगी तुम बता दूंगी ठीक है इसमें देखिए पेरिसाइकल है जो मैंने लिखा हुआ है अंदर का भाग है तो पेरिसाइकल क्या होता है यहां परत अंतस्त वच्चा के तुरंत बात पाए जाती है अंतस्त वच्चा मतलब की आप लोग जो पढ़ रहे था भी एंडोडर्मिस एंडोडर्मिस के जस्ट नीचे ठीक है और कोसिकाओं के एक परत की बनी होती है एक परत आगे देखते है तो वेस्ट कूलर बंडल क्या होता है इनके सहवाल पूल में जायलम तथा फ्लोयम एक दुसरे के बराबर और विभिन अर्ध व्यास पर इस्थित होते हैं जायलम और फ्लोयम देखिए यह देखिए यह फ्लोयम है ठीक है अच्छा मैं जायलम लिखना भूल गई हूं तो म आप लोग मेंसन कर लेना यह होता है जायलम जैसे फ्लोयम होता है उसके जश्ट नीचे लिख लेना ठीक है फ्लोयम जायलम फ्लोयम की बीच बीच में होता है समान पूल अरी होते हैं एक दुसरे को घेरे हुए व्यस्थित होते हैं जायलम क्या करता है एक्सचार्ज होता ह और फ्लोयम चालनी नली का सक्खी को सिखाएं तथा फ्लोयम प्रेन काईमा का बना होता है आप इसमें लिख सकते हैं प्रोटोजायलम, मेटाजायलम फ्लोयम के नीचे ठीक है तो आगे देखते हैं कनेक्टिव टीसू या फिर सयोजी उत्तक सयोजी उत्तक क्या है पुछें तो आप बताएंगे जायलम तथा फ्लोयम के पूलो के मद्ध मृदृत की सयोजी उत्तक होता है अब देखते हैं लास्ट में पिथ तो पिथ क्या होता है समवहन पूलो के मद्ध ठीक है इसको बोलते हैं समवहन पूले पूरा को ठीक है बीच के रखा हुआ है आपको मैं दिखा देती हूं देखो यहां से ठीक है देखो इस्ट्रक्चर अब डाइकाट रूट इचना बाहत वचा क्या होता है भी पढ़के बता रही थी मैं ठीक है कोटेक्स क्या होता है इसमें मैं लिखना भूल गई हूं भूमी से जले में खनी ठीक है मैं चित्र देख के आपको समझा रही थी आपको लिखना भी है एकजाम में आया है कुस्चन अब देखो वैस्कुलर बंडल क्या होता है हिंदी में वैस्कुलर बंडल को क्या बोलते हैं समवहन पूल कनेक्टिव टीसू क्या है एक्टिव को सईयोजी उत्तक बोलत झालो